नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UPSSSSC ANM 8831 नियुक्ति पत्र सचिव जी ने क्या कहा? अब ज्ञापन का मतलब जीरो, नियुक्ति पत्र के लिए दर दर भटक रहे अभ्यर्थी, अभ्यर्थियों के साथ आयोग पर दुर्व्यवहार जो कि गलत है। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि कल की तारीख में यानी तीन तारीख, तीन अप्रैल की तारीख में कुछ अभ्यर्थी आयोग पर पहुंचे हुए थे नियुक्ति पत्र जो है वितरण की मांग के लिए कि नियुक्ति पत्र कब तक दिया जाएगा। आखिर कोर्ट केस चल रहा है तो उसमें जो फ्रेश एएनएम बहन है 6912, उन अभ्यर्थियों का क्या उसमें गलत गलती है जो उनको रोका गया है? कम से कम उन अभ्यर्थियों को तो नियुक्ति पत्र दे दिया जाना चाहिए, क्योंकि आपकी नोटिस के अकॉर्डिंग जो है यह सब बात हम लोग आपसे कह रहे हैं। सचिव जी से मुलाकात हुई, सचिव जी ने साफ-साफ एक ही बात कहा। पहले तो दोस्तों वहां पर यह हुआ कि जब अभ्यर्थी वहां पर जुटे, अभी सचिव सर ने क्या कहा वो भी आप लोग को बताऊंगा। जब अभ्यर्थी वहां पर जुटे तो वो अभ्यर्थी एक जगह बैठे हुए थे शांतिपूर्वक। उसके बाद प्रशासन ने उन लोगों के साथ इतना गलत व्यवहार किया दोस्तों कि मतलब ऐसे भगाया कि अब क्या कहा जाए, जैसे मालूम पड़ रहा है कि वह अभ्यर्थी सिस्टम में है ही नहीं, जबकि अभ्यर्थियों की कोई गलती नहीं थी दोस्तों। बहुत बेकार लगा, बहुत बुरा लगा। आप लोग को बता रहा हूं कि इस हिसाब से व्यवहार करना वो भी जो है महिलाओं के साथ बहुत ही गलत है। अब सरकार देखते ही है क्या कहती है, सरकार बार-बार यही कहती है कि नारी सशक्तिकरण, नारी के लिए जो है यह होना चाहिए, नारी के लिए जो है ये काम होना चाहिए, बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ, तमाम तरह के अभियान चल रहे हैं। लेकिन इन अभ्यर्थियों की क्या गलती थी जो कि उनको वहां से कैंपस से खदेड़ दिया गया, बाकायदा वो भी लज्जित करके खदेड़ा गया, भगाया गया है दोस्तों। फिर बाद में जो है तीन चार अभ्यर्थियों को सचिव सर जी से मुलाकात करने के लिए भेजा गया। सचिव सर ने एक ही बात, वही पुरानी बात दोहरा रहे हैं सब लोग, और कोई नया नहीं बता रहा है कि हाँ हम जल्द से जल्द आप लोगों की डेट सुप्रीम कोर्ट में लगवा देंगे और उसके बाद आप लोगों को जल्द से जल्द न्याय मिलेगा, नियुक्ति पत्र जल्द से जल्द मिल जाएगा। यह सब नहीं कह रहे हैं, बस खाली कह रहे हैं कि को मामला जो है कोर्ट के अधीन है, जब तक सुप्रीम कोर्ट से फैसला नहीं आएगा तब तक आप लोग को नियुक्ति पत्र अभी नहीं मिल सकता है। दोस्तों नियुक्ति पत्र कैसे मिलेगा? जब नियुक्ति पत्र के लिए आयोग, विभाग, सरकार सब लोग मिलकर प्रयास करेंगे तब जाके नियुक्ति पत्र मिलेगा। ऐसे नियुक्ति पत्र दोस्तों नहीं मिलने वाला है। जितना लेट होता जाएगा उतना ही जो है उसमें सभी का फायदा है, चाहे आयोग हो, चाहे विभाग हो, चाहे सरकार हो। दोस्तों उतने दिन जो है सैलरी नहीं देनी पड़ेगी। अब जब ईडब्ल्यूएस का, ईडब्ल्यूएस प्रकरण का मैटर लगा ही है क्यों नहीं जो है आप कंफर्म डेट लगाकर एक से दो डेट में ही सुनवाई करके मामला निस्तारित कर दिए। जैसे रजिस्ट्रेशन मैटर में जो अभ्यर्थी गई हुई थी उन वो आज ड्यूटी कर रही दोस्तों, आपके साथ ही हैं, देख लीजिए लगभग उनको नियर अबाउट दो महीने हो गया है ड्यूटी करते करते, दो महीने से ज़्यादा ही हो गया है, जबकि वो भी अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट ही गई थी। तो आप लोग को बता रहा दोस्तों, वो चार अभ्यर्थी रही, तीन से चार अभ्यर्थी जो भी रहीं उनकी उतनी ही संख्या थी, लेकिन आपकी संख्या दोस्तों सात हज़ार एक सौ नवासी है। सात हज़ार एक सौ नवासी में से दोस्तों अगर केवल सात सौ अभ्यर्थी प्रयास करें तब भी जो है नियुक्ति पत्र जल्द मिल जाएगा। और प्रयास करने का मतलब दोस्तों आपको ज़मीनी स्तर पर अब उतरना पड़ेगा अपनी नियुक्ति पत्र की मांग के लिए, क्योंकि जो इनकी तरफ से नोटिस निकली थी आप उसी नोटिस के अकॉर्डिंग ही नियुक्ति पत्र मांग सकते हैं। जिन्होंने कहा, जिस जिसमें उस, उन्होंने कहा था कि दो सौ सतहत्तर को छोड़कर बाकी छः हज़ार नौ सौ बारह अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र अतिशीघ्र दिया जाएगा। अतिशीघ्र का मतलब दोस्तों कितने साल, कितने महीने, कितने दिन होता है, यह अभी तक नहीं समझ में आ रहा है। इसलिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ दोस्तों, सचिव सर जी ने भी वही घिसी पिटी बात जो मुख्यमंत्री जी बोल रहे हैं, जो आयोग बोल रहा है, जो सचिव बोल रहे हैं, जो विभाग बोल रहा है, सब वही एक ही बात, बस सुप्रीम कोर्ट कोर्ट से मैटर फाइनल होगा तभी आप लोगों का कुछ जो है वहाँ पर होगा। लेकिन दोस्तों जो वहाँ पर दुर्व्यवहार अभ्यर्थियों के साथ हुआ है बहुत ही गलत है, बहुत ही निंदनीय है दोस्तों। इसको जो है सरकार को संज्ञान में लेना चाहिए कि जब हम नारी के प्रति जो है तमाम योजनाएं चला रहे हैं तो हम इनके साथ क्यों ऐसा गलत व्यवहार कराएं। वो भी प्रशासन के द्वारा खदेड़ा गया दोस्तों, ऐसा खदेड़ा गया कि पूछिए जैसे इस सिस्टम में है ही नहीं। और इसके साथ में दोस्तों नियुक्ति पत्र कब मिलेगा किसी को कुछ नहीं पता है। एक न्यूज़पेपर में अभी आया हुआ है, वह मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा उसमें कितने पद खाली पड़े हैं, क्या है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।